IPO की बाढ़, तीन महीने में सत्रह कंपनियों के IPO आ चुके हैं। जनवरी से लेके मार्च अप्रैल तक की अगर हम बात करें, आप देखो कि ऐसी ऐसी कंपनीज के IPO आ रहे हैं कि जिनको कोई ढंग का बैंक लोन भी ना दे। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्यों हो रहा है? क्योंकि पिछले छः महीने से मार्केट लगातार ऊपर चल रही है और हर कोई बहती गंगा में हाथ धोना चाहता है। तो दोस्तों, मैं हूं Prashant Sharma और आज की मेरी वीडियो की टॉपिक यही है कि हमें IPO में इन्वेस्ट क्यों नहीं करना चाहिए। हाँ जी, बिल्कुल आपने सही सुना है कि हमें IPO में इन्वेस्ट क्यों नहीं करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो समझते हैं कि IPO होता क्या है और कंपनी IPO क्यों लेके आती हैं। तो IPO में क्या होता है कि पहले जो कंपनी होती है वो एक प्राइवेटली ओन्ड कंपनी होती है या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होती है, जिसके शेयर्स कुछ लिमिटेड लोगों के पास होते हैं। उस कंपनी के डायरेक्टर्स, फैमिली मेंबर्स और कुछ इनिशियल इन्वेस्टर, जिसको एंजल इन्वेस्टर बोलते हैं, उन लोगों के पास उसके शेयर्स होते हैं। और फिर जब कंपनी आगे एक्सपेंड करना चाहती है या कुछ इन्वेस्टर्स अपना पैसा उसमें से निकालना चाहते हैं, तो कंपनी IPO लेके आती है, जिसके थ्रू वो अपनी कंपनी के शेयर्स और बहुत सारे लोगों को बेच सकती है, पब्लिकली उनको ऑफर कर सकती है। इसको बोलते हैं IPO. कंपनी का मोटिव कुछ भी हो सकता है कि पहले कोई पुराने डेट वो खत्म करना चाह रहे हैं और या फिर कंपनी का एक्सपेंशन करना चाह रहे हैं, उसके लिए उनको पैसे की रिक्वायरमेंट है, इसलिए वो IPO लेके आते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि IPO लॉन्च होता कैसे है। IPO लॉन्च कंपनी के लिए जो भी कंपनी IPO लॉन्च करना चाहती है वो एक इन्वेस्टमेंट बैंक को हायर करती है। इन्वेस्टमेंट बैंक का ही काम होता है सारी सारी प्रोसेस को करना, कंपनी की वैल्यूएशन करना, कंपनी की जितने भी शेयर्स हैं उनको अलग अलग इन्वेस्टर्स को बेचना। बहुत सारे इन्वेस्टर होते हैं, कुछ होते हैं इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, जैसे कि पेंशन फंड वाले हो गए, mutual fund वाले हो गए, उनको कंपनी के शेयर्स बेचे जाते हैं। कुछ हाई एंड इन्वेस्टर्स होते हैं जो इंडिविजुअली इन्वेस्ट करते हैं, वो लोग हो गए। और उसके बाद में जनरल पब्लिक होती है जिसको वो शेयर्स बेचे जाते हैं। इसके लिए क्या बिड प्राइस रखना है? बिड प्राइस मतलब कि इनिशियली आपको कितने का शेयर्स मिलेगा इसका। उसके बाद में फिर इसको एनएससी, बीएसई जिस भी स्टॉक एक्सचेंज में वो लिस्ट करना चाहते हैं उसके ऊपर लिस्ट करते हैं। अब जो इन्वेस्टमेंट बैंकर होता है इसका रोल समझना बहुत जरूरी है IPO में। इन्वेस्टमेंट बैंकर कंपनी की पूरी वैल्यूएशन करता है और कई बार कंपनी के सारे के सारे शेयर्स को भी अंडरराइट करता है। अंडरराइट करने का मतलब होता है कि वो खुद कंपनी सारे शेयर्स लेता है कि ठीक है आपको 500 करोड़ चाहिए, हम आपको 500 करोड़ देंगे, इसके बदले में हम इस कंपनी के जो भी शेयर्स हैं आपके उसको किस प्राइस पे बेचें, कैसे बेचें, वो हम देखेंगे। आपसे हमने इस प्राइस पे Share ले लिया, अब हम इसकी मार्केटिंग, इसका जितना भी सारा सिस्टम है वो सब हम खुद कर लेंगे। तो इसमें होता क्या है कि इन्वेस्टमेंट बैंकर और कंपनी के बीच में पहले ही डील हो जाती है। तो आप देखो कि इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व हो रही हैं। एक कंपनी जो ऑलरेडी मार्केट में है, जिसका नाम पहले से लोग जानते हैं, उसकी अपनी एक रेपुटेशन होती है। फिर आगे इन्वेस्टमेंट बैंकर जो अपनी पूरी टीम लेके आता है, दुनिया भर के एक्सपर्ट्स लेके आता है, और फिर वो कंपनी IPO लॉन्च करती है। तो आप देखो कितने सारे लोग इसके पीछे जुड़े हुए हैं। और ये किसको टारगेट करते हैं? ये मेनली टारगेट करते हैं जनरल पब्लिक को, जिनको बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं होती है, जिनको बहुत ज़्यादा एक्सपर्टीज नहीं होती है, और वो लोग इन IPOs में इन्वेस्ट करते हैं। तो सीधी सी बात है, आप खुद सोचिए, जब कोई कंपनी इतना सारा तामझाम लेके आएगी तो क्या वो अपने Share सस्ते में बेचेगी? नहीं। ये सिर्फ एक लोगों का मिथ है कि IPO के अंदर Share सस्ते मिलते हैं, या फिर अगर हम IPO में इन्वेस्ट करेंगे और जिस दिन कंपनी लिस्ट होगी उसी दिन उसको बेच के निकल जाएंगे तो हमें प्रॉफिट मिल जाएगा, हमें लिस्टिंग का गेन मिल जाएगा। ऐसा भी हर केस में नहीं होता है, क्योंकि जब लिस्टिंग होगी और सारे लोग सिर्फ यही सोच के खरीदेंगे कि हमें पहले दिन ही बेचना है, तो जब सब लोग सेल करेंगे तो ऑटोमेटिक उस Share का प्राइस गिर जाएगा। तो पहली बात तो ये हो गई कि कभी भी हमें IPO के अंदर बहुत कम चांसेस हैं कि कंपनी हमें सस्ते बेचे, वो महंगे से महंगे बेचने की कोशिश करेगी क्योंकि उनको खुद का प्रॉफिट चाहिए। और दूसरी बात आती है टाइमिंग। जैसे कि मैंने अभी बात की कि इन्वेस्टमेंट IPO की बाढ़, क्यों? क्योंकि पिछले छह महीने से लगातार मार्केट ऊपर जा रही है, तो क्या हो रहा है कि मार्केट की वैल्यूएशन पहले से ही ज़्यादा है, तो ये कंपनियां भी अपना IPO बीच में लेके आती हैं और उस वैल्यूएशन को अपने फेवर में लेने की कोशिश करती हैं। सीधा सा रूल है कि कोई भी चीज़ अगर हम प्रॉफिट लेना चाहते हैं तो हमें सस्ता खरीदना है और महंगा बेचना है। यहाँ पे IPO में क्या हो रहा है, उल्टा हो रहा है कि महंगा खरीद रहे हैं और फिर बाद में जब वो गिर जाते हैं फिर लोग लगता है तो गलत कंपनी चूज कर ली, फिर वो उसको बेच के जाते हैं, तो महंगा खरीद के सस्ता बेचना पड़ता है, तो उसमें प्रॉफिट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं। फिर जो अगला पॉइंट आता है, तीसरा पॉइंट जिसके लिए मैं मना कर रहा हूं, वो है हाइप। इसके अंदर मीडिया बहुत इन्वॉल्व होती है, सोशल मीडिया, न्यूज़पेपर, एड, दुनिया भर की चीज़ें। आपको सक्सेस स्टोरीज बताई जाएंगी कि आपने विप्रो का IPO लिया होता तो आज इतने करोड़ हो गए होते, टीसीएस का लिया होता तो इतने करोड़ हो गए होते। लेकिन उन IPOs के बारे में कोई बात नहीं करता कि जिनके प्राइस कहीं ज़्यादा गिर गए। अगर मैं आज एग्जाम्पल लेना चाहूँ, कल्याण ज्वेलर्स का मार्च में IPO आया है, लिस्टिंग वाले दिन ही 14% गिर गया, 87 इशू प्राइस था, 14% पहले दिन ही गिर गया, उससे कहीं ज़्यादा नीचे आज की डेट में ट्रेड कर रहे हैं। और ऐसा ही बाकी सारे शेयर्स का भी हाल है। अगर आप देखो इशू प्राइस से कहीं नीचे सारे ही लगभग ट्रेड कर रहे हैं। तो क्या हुआ, लोगों ने इनिशियल के लिए लिया लेकिन उनको लॉस हो गया। इसलिए हमें हाइप में नहीं जाना है, कंट्रोल करना है। ठीक है, IPO लॉन्च हो रहा है, उसको होने दीजिए। अगर आपको वाकई लगता है कि नहीं बहुत अच्छी वैल्यूएशन मिल रही है, प्राइस ठीक है, तो आप कीजिए, अदरवाइज वेट कीजिए, पहले कंपनी को लिस्ट होने दीजिए, फिर देखिए कि एक्चुअल प्राइस क्या है उसका, किस हिसाब से हम उसको ले सकते हैं। फिर अगला पॉइंट आता है सेंटिमेंट का, कि पब्लिक को लगता है अरे यार सबने इन्वेस्ट कर दिया है, सब लोग IPO में डाल रहे हैं, मैं ना कहीं रह जाऊं, कहीं ये कंपनी मेरे हाथ से छूट ना जाए। तो ऐसा कुछ नहीं होता। जो अच्छे इन्वेस्टर्स होते हैं वो वेट करते हैं कंपनी के प्राइस नीचे आने का, एक्चुअल वैल्यूएशन आने का, तब वो उसमें इन्वेस्ट करते हैं, ना कि पब्लिक के साथ साथ आगे भागने के लिए। अगर कोई एक वेव आपसे छूट भी जाती है तो आप दूसरी का इंतजार कीजिए, पैसा अपने पास रखिए और सही टाइम पे उसको इन्वेस्ट कीजिए। ज्यादा सेंटीमेंट्स के ऊपर भागने से लॉस ही अपने को होगा। तो इस तरह से जो IPO के मेनली पॉइंट्स है वो मैंने आपको चारों बता दिए हैं कि कंपनी हाइप क्रिएट करती है, कंपनी उस टाइम पे IPOs लेके आती है जब मार्केट ऑलरेडी हाई होती है, तो सारी वैल्यूएशन ज़्यादा होती है, तो कंपनी को भी अपनी वैल्यूएशन ज़्यादा मिलती है। और कंपनी के पास में एक पूरी टीम होती है जो उसके IPO को मैक्सिमम वैल्यू दिलाने की कोशिश करती है। तो सोचिए जब इतनी सारी रिसर्च सब चीज़ों का कंपनी आएगी तो आपको प्रॉफिट होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। तो आप वेट कीजिए, कंपनी को लिस्ट होने दीजिए और देखिए कि उसकी वैल्यूएशन कब आती है, ठीक, क्योंकि पब्लिक में आने के बाद तो लिक्विडिटी आई जाएगी, फिर जब आप चाहें, जब उसकी आपको वैल्यूएशन ठीक लगे तब आप उसको परचेज कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने आपको सारे पॉइंट बता दिए हैं कि IPO में मैक्सिमम जो लॉस होते हैं वो क्यों होते हैं, क्या वजह होती है। तो इसलिए आप बहुत सोच समझ के इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपको लगता है कि हाँ नहीं वैल्यूएशन ठीक है तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन मेरा सवाल बस इतना ही है कि जज कीजिए और मीडिया और हाइप के बीच में जाके मत फंसिए। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you so much.